देश की रास्ट्री ये राजधानी डिल्ली के स्कूलों में अभी तक CBSE की पढ़ाई करवाई जाती है लेकिन आगे से अब ऐसा नहीं होगा डिल्ली के स्कूलों में डिल्ली सरकार के नए एजुकेशन बोर्ड के तहट पढ़ाई करवाई जाएगी क्योंकि केश्रिवाल अब अपना नया बोर्ड बनाने जा रहे हैं दिल्ली के शात्रों पर केश्रिवाल ने क्या फैसला लिया है इस रिपोर्ट में देखे दिल्ली के चात्रों के लिए अब पढ़ाई का जरिया बदल जाएगा क्योंकि अब मुख्य मंत्री अर्विंद के जिवाल ने दिल्ली राज्य का अपना सिक्षा बोड लाने का अहलान कर दिया है दिल्ली के अलग बोड को लेकर कैबिनेट की बैठक में मंझूरी दे दी गई है लिहाजा अभी तक चल रहें CBSC बोड से अलग अब 2021-22 में दिल्ली के कुछ स्कूलों में नए सिक्षा बोड के तहत ही भी पढ़ाई कराई जाएगी हलाकि दिल्ली सरकार के इस फैसले पर बहस छिड़ गई है अभी भावक और विशेशक ये इस फैसले पर सवाल उठा रहे हैं उनका कहना है कि क्या अभी तक दिल्ली के सरकारी स्कूलों में चल रहे CBSC बोड को हटा दिया जाएगा क्या दिल्ली बोड CBSC बोड से बहतर होगा या सिक्षा के इस तर को और खराब कर देगा हलाकि कुछ विशेशक के दिल्ली सरकार के इस फैसले को अनराजों को देखते हुए बता रहे हैं लेकिन केंद्रिय बोड के दिल्ली के स्कूलों से हटने को लेका आशंका भी जाहिर कर रहे हैं दिल्ली सरकार के नया बोड लाने की शिफारिशों का विरोत कर रहे All India Parents Association के अध्यक्त अशोक अगरवाल का कहना है कि CBSE बोड से Affiliated दिल्ली के सरकारी स्कूलों के लिए अलग से बोड बनाना सही फैसला नहीं है CBSE ना सर्फ केंद्रिय बोड है और इससे मान्यता प्राप्त स्कूल पूरे देश में हैं बलकि 21 अन्य देशों में भी CBSE बोड से पढ़ाई कराई जा रही है ऐसे में इंटरनेशनल बोड से हटा कर बच्चों को राजय बोड में डालना बच्चों के भविशे के साथ खिलवाड है हाल ही में माहराज सरकार ने राजय के सबी स्कूलों को CBSE से अटेच करने की बात कही थी लेकिन दिल्ली सरकार उसका उल्टा ही करने जा रही है जिसका अभी से ही विरोध होना शुरू हो गया है CMK एश्रिवाल ने राजधानी दिल्ली का खुद का सिक्षा बोड बनाने का फैसला लिया है और काबिनेट ने दिल्ली बोड औफ स्कूल एजुकेशन के गठन को मंजूरी भी दे दी है इस वक्त दिल्ली में करीब 1000 सरकारी और 1700 निजी स्कूल है जिन में से ज्यादा तर केंद्री माध्यमिक सिक्षा बोड यानी CBSE से संबध है लेकिन दिल्ली सरकार के इस फैसले का लोग विरोध कर रहे है इस खबर में फिलाल इतना ही बने रहे है Capital TV के साथ अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करे हमारे चानल को सब्सक्राइब करे और हाँ बेल आइकन दबाना ना भूले ताकि आप तक हमारे वीडियो अक नोटिफिकेशन पहुचती रहे आप अपना सुधाब हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं हमारे साथ चुर्णे के लिए शुक्रिया